डबल ए का नोटिफिकेशन आपका कल 15 जनवरी से आपके फॉर्म भरने स्टार्ट है, इकतीस जनवरी लास्ट डेट। और यहाँ पर डबल ए की आपकी अलग अलग आपकी स्ट्रीम में वैकेंसी आप सभी की आती है, IT हो गया, ठीक है, सीए के लिए अलग अलग उसमें आपका एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया रहता है। तो यहाँ पे बात करें फटाफट से सैलरी स्लिप के बारे में। जी हाँ, अभी आज मैं जो आपको सैलरी स्लिप दिखा रहा हूँ उस एम्प्लॉय को ऑलरेडी तीन साल वर्किंग हो चुके हैं, ठीक है, क्योंकि दो हज़ार आपकी जो सोलह में आपकी रिक्रूटमेंट आई हुई थी उसमें वो सेलेक्ट हुआ था, हालांकि दो हज़ार अठारह में भी आपकी आई हुई थी, ठीक है। तो दो हज़ार सोलह वाला जो एम्प्लॉय है, तो फटाफट से अभी हम देख लेते हैं भाई किस तरीके से आपका जो सैलरी का स्ट्रक्चर रहता है। तो यहाँ पे जैसे कि आप सभी देख रहे हो, तो ये जो सैलरी है वो आपकी नवंबर 2022 की सैलरी है लेटेस्ट की। और यहाँ पे आप देख सकते हो कि यहाँ पे बेसिक पे जो आपको दिया गया है वो अट्ठावन हज़ार आठ सौ नब्बे रुपये आप सभी को बेसिक पे आपको यहाँ पे दिया गया है। फिर यहाँ पे जो कार्डर स्पेशल अलाउंस जो आपको दिया जाता है वो आपको तभी मिलता है जब इंटरनल एग्जाम्स वगैरह जब आप कुछ क्रैक कर लेते हो, तो अलग से इसमें कार्डर स्पेशल अलाउंस होता है, क्योंकि इंटरनल एग्जाम जब आप निकाल लेते हो तो उसके बाद फिर आपको ये रहता है कि भाई जब आपका जो ईयर पीरियड आएगा, ठीक है, इतने साल की सीनियरिटी का, ठीक है, तब आपका प्रमोशन कर दिया जाएगा। तो यहाँ पे आपको अलग से उसके लिए एक इंक्रीमेंट के कह सकते हो या अलग से उसको स्पेशल अलाउंस आपको मिलता है। फिर डीए अभी के हिसाब से अट्ठाईस हज़ार एक सौ पंचानवे रुपये आप सभी को मिल रहा है। एच आर ए आपका वेरी करता है कि भाई किस सिटी में आपकी पोस्टिंग, जैसे इस एम्प्लॉय की जो पोस्टिंग है वो आपकी वाई सिटी में आपकी पोस्टिंग है, तो यहाँ पे जो आपका एच आर ए है वो आपका चार हज़ार एक सौ बाईस है, ठीक है। सी सी ए की बात करें तो ये आपका ग्यारह सौ सतहत्तर रुपये C C A city compensatory allowance आपको मिलता है। फिर आपका S R A C debit आपका ये एक तरीके से रहता है, ठीक है, मतलब नॉर्मल, ठीक है। ट्रांसफर अलाउंस आपको मिलता है, ये उन्नीस सौ साठ रुपये मिलता है। तो ओवरऑल अगर आप देखोगे तो अट्ठानवे हज़ार आठ सौ छियालीस रुपये जो आपको मिलता है वो आपको यहाँ पर एज ए इमॉलमेंट्स आपको मिलता है, और यही आपकी ग्रॉस सैलरी आप सभी की रहती है। एक चीज़ आप सभी ध्यान रखना कि एल आई सी जो है वो आपकी पब्लिक सेक्टर यूनिट है, जिसकी वजह से आपको जो सैलरी होती है वो आपकी बाकी अदर जो सेंट्रल गवर्नमेंट हो गया या आपका स्टेट गवर्नमेंट या कहीं पर भी ऑटोनोमस बॉडी से उनसे ज़्यादा सैलरी यहाँ पे आपको मिलती है, ठीक है, क्योंकि यहाँ पे अलग से आपको कूपन वगैरह भी मिलते हैं। तो यहाँ पे उसके बारे में मैं नेक्स्ट वीडियो में बात करूँगा किस तरीके से मंथली और एनुअल अलाउंस आपको मिलते हैं। लेकिन उसके पहले आप जान लीजिए कि यहाँ पे जो आपके डिडक्शंस होते हैं, अब जैसे यहाँ पे क्या है कि इनकम टैक्स का आपका टेन थाउजेंड का डिडक्शन आपका मंथली बेसिस पे आपका हो रहा है, ठीक है। कई लोग आपका पूरे साल के देते हैं और ये आपका डिपेंड करता है कि किस तरीके से आप आ, कुछ लोग इन्वेस्टमेंट वगैरह कर देते हैं जिससे उनका जो एनुअल इनकम जो होता है वो कहीं ना कहीं आपको उनका टैक्स स्लैब में उनका नहीं आता है, ठीक है। हालांकि पे तो करने पड़ेगा जी हिसाब, क्योंकि आपको मंथली जो ग्रॉस सैलरी आपको टेन थाउजेंड वन लाख के करीब आपकी पूरी अप्रॉक्स जा रही है, ठीक है। तो यहाँ पे आपका एन पी एस का कटता है, ठीक है, जो कि आपका बेसिक प्लस डी ए का आपको पता हो गया, पचासी सौ आठ रुपये आपका कट गया जाके। फिर इनकम टैक्स आपका बता दिया। फिर आपका स्पोर्ट्स क्लब, मान लो क्या हुआ कि आप, क्योंकि एल आई सी में क्या क्या रहता है कि उनके अलग अलग प्रीमाइसेस में आपके स्पोर्ट्स वगैरह रहते हैं, तो वहाँ पे अगर आप ज्वाइन करते हो क्लब को तो दस रुपये उनका कटता है। फिर मेडिक्लेम आपका जो इंश्योरेंस वगैरह में आपका रहता है, ठीक है, वो आपका एक सौ तिरसठ रुपये करता है। अब न्यू जो जी आई इन्हीं की स्कीम रहती है एल आई सी की, ठीक है, तो उसमें आपका वन थर्टी सेवन करता है। फिर जी टी आई एस ये आपका थ्री फिफ्टी करता है। प्रोफेशनल टैक्स दो सौ रुपये, क्योंकि जब आप किसी एक स्टेट से दूसरे स्टेट नौकरी करते हो तो वहाँ पे प्रोफेशनल टैक्स आपका लगता है, ठीक है। ये आपका ऑप्शनल मेडिक्लेम आपका रहता है, ठीक है, ये आपका फोर थर्टी फाइव करता है। फिर जी आई एस प्रीमियम आपका करता है, क्योंकि ये देखो जी आई एस रिस्क प्रोफेशनल के लिए आपका थ्री फिफ्टी है, जी आई एस प्रीमियम जो है वो तीन हज़ार सात सौ पैंतालीस रुपये आपका रखता है, ठीक है। पैटर्न पेरेंट मेडिक्लेम आपका हज़ार रुपये। अब ये दुर्गा पूजा, अब क्या होता है कई ऐसे फेस्टिवल अनाउंस होते हैं जो आप लेते हो, ठीक है, तो उसके लिए क्या होता है यहाँ पे डायरेक्शन वो भी कहीं ना कहीं आपके डिडक्शन में यहाँ पे आपका काउंट किया गया, क्योंकि फेस्टिवल अलाउंस जो होते हैं वो आपको मिल तो जाते हैं, फिर बाद में उनको अपनी सैलरी से एक एक करके आपको कटाना होता है, जो कि आपको पता होगा सेंट्रल गवर्नमेंट ने भी आपका किया हुआ था जब आपका कोविड था दो हज़ार इक्कीस में मार्च टाइम में। तो ओवरऑल डिडक्शन आपके सत्ताईस हज़ार के हो गए। तो यहाँ पे अगर हम नेट सैलरी देखें तो इकहत्तर हज़ार दो सौ पंचानवे रुपये जो आपकी सैलरी है वो यहाँ पे आपकी सभी की नेट सैलरी जो है वो आप सभी की रहती है। तो आप सभी इसको समझ में आ गया होगा कि डबल ए के जिस हिसाब से आपका एग्जाम रहता है उस हिसाब से यहाँ पे आपको सैलरी मिल मिलती है। साथ ही इसके अलावा आपका जो ट्रांसफ़र है वो आप कहीं पर भी transfer, all India transfer job है, आपको वर्कलोड रहता है, लेकिन आपको इतनी सैलरी मिल रही है, इतने परसेंट अलाउंस अगर मैं बात करूँ आपको एनुअल और मंथली बहुत अच्छे परसेंट अलाउंस मिलते हैं, न्यूज़पेपर अलाउंस, मोबाइल अलाउंस, बहुत सी ऐसी ऐसी चीज़ें मिलती हैं आपको। उनके बारे में मैं नेक्स्ट वीडियो में डिस्कस करूंगा। तो चैनल सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन ऑन का ऑन पे कर लो। बाकी Instagram पर Sarkari Naukri Vale Baba टाइप करके अपनी जो भी क्वेरी है वो आप पूछ सकते हो। टेलीग्राम ग्रुप को ज्वाइन कर लें, डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया गया है।